1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस प्रकार से 1833 में बंगाल का गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक 1833 में भारत का पहला गवर्नर जनरल गया और इस प्रकार से लॉर्ड विलियम बेंटिक के बाद 1835 में आएंगे सर चार्ल्स मेटकॉफ। मात्र एक वर्ष तक भारत के गवर्नर जनरल के पद पर कार्य करने वाले चार्ल्स मेटकॉफ को प्रेस पर से नियंत्रण हटाने के लिए याद किया जाता है। इसी कारण इन्हें समाचार पत्रों के मुक्तिदाता के रूप में भी संबोधित किया गया है। इस प्रकार चार्ल्स मेटकॉफ के जीवन में समाचार पत्रों से नियंत्रण हटाने के अलावा और कोई प्रमुख घटना सामने नहीं आती। इसके बाद आएंगे लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से लेकर 1842 ईस्वी तक भारत के गवर्नर रहेंगे।